ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 25 में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर 25 में क्या है, examine the continuity of f where f is defined by. हमारे पास एक फंक्शन दे रखा है एफ एक्स, किसके इक्वल है, sine x minus cos x के इक्वल है। If x is not equals to zero, अगर एक्स का वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं है तो फिर वाई का वैल्यू किसके इक्वल है, sine x minus cos x के इक्वल है। And if x is equals to zero, अगर एक्स का वैल्यू जीरो है then Y का वैल्यू क्या है, माइनस वन। ये हमारे पास फंक्शन दे रखा है। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि इस फंक्शन के कंटिन्यूटी को एग्जामिन करो। कंटिन्यूटी को एग्जामिन करने का क्या मतलब है कि हमें इस फंक्शन के पूरे डोमेन पर चेक करना है कि किस पॉइंट पर फंक्शन कंटिन्यूअस है और किस पॉइंट पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। ठीक है, अगर फंक्शन अपने डोमेन के किसी भी एक पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस आ गया तो फिर वहां से हमें क्या पता चलेगा, उस फंक्शन को हम क्या बोलेंगे, एक डिसकंटिन्यूअस फंक्शन। एक फंक्शन कंटिन्यूअस कब कहलाता है, जब वो अपने डोमेन के हर एक पॉइंट पर कंटिन्यूअस हो। ठीक है, डिसकंटिन्यूअस कब कहलाता है, जब वो अपने डोमेन के किसी भी एक पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस हो जाए। और एवरीवेयर कंटिन्यूअस कब कहलाता है, जब उस फंक्शन का डोमेन क्या हो, ऑल रियल नंबर हो और वो फंक्शन पूरे रियल नंबर पे कंटिन्यूअस हो। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि हमने फंक्शन लिख लिया, ठीक है, उसके बाद इसका डोमेन देखते हैं। तो डोमेन में क्या है, ऑब्वियसली बात है कि जब x zero के इक्वल नहीं है, इसका मतलब क्या है, x, x या तो पॉजिटिव है या तो निगेटिव है, तो उसके लिए फंक्शन तो डिफाइंड है। सारे पॉजिटिव रियल नंबर, सारे निगेटिव रियल नंबर के लिए फंक्शन डिफाइंड है। और फिर जीरो पे यहाँ मना कर रखा है, फिर यहाँ पे जीरो पे क्या बोल दिया, फंक्शन का वैल्यू माइनस वन। इसका मतलब इस फंक्शन का डोमेन क्या हो गया, अगर डोमेन की बात करेंगे तो डोमेन हो गया ऑल रियल नंबर्स। ठीक है, उसके बाद देखो, जैसे इसको मैंने ले लिया माइनस इन्फिनिटी, यहाँ ले लिया प्लस इन्फिनिटी, यहाँ पे हमने एक जीरो पे पार्टीशन कर दिया। क्यों किया, because zero पर फंक्शन जो है ना ब्रेक हो रहा है। तो तुम ऐसे देखो, जीरो पर तो फंक्शन का वैल्यू जीरो है, बट लेस देन जीरो के लिए क्या है, अगर हमने फंक्शन का वैल्यू लेस देन जीरो लिया तो y का वैल्यू क्या मिलेगा हमें, sine x minus cos x. ठीक है, अगर हमने फंक्शन का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो लिया तो y का वैल्यू हमें क्या मिलेगा, sine x again sine x minus cos x. यहाँ पे तो बोला है ना कि अगर y हमारा x हमारा जीरो नहीं है तो फिर y का वैल्यू क्या है, sine x minus cos x है। तो लेफ्ट में भी हमें क्या मिलेगा, sine x minus cos x, right में भी हमें क्या मिलेगा, sine x minus cos x. यहां तक तो आगे बात समझ में। अब अगर इस फंक्शन का हमें लिमिट चेक करना है, ठीक है, मतलब इस फंक्शन को चेक करना है किस पॉइंट पे कंटिन्यूअस है, किस पॉइंट पे डिसकंटिन्यूअस है, अगर ये हमें चेक करना है तो कितने केसेस बनाएंगे, दो केसेस बनाएंगे। एक केस में क्या होगा, फर्स्ट केस हमारा क्या बनेगा, when x is not equals to zero, तो ये वाला पोर्शन और ये पोर्शन, सॉरी ये फर्स्ट केस में आ जाएगा, ठीक है। और दूसरी बार हम कंटिन्यूटी कहाँ चेक करेंगे, when x is equals to zero, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सेकेंड केस आ जाएगा।
तो दो ही केस बनाएंगे। पहले केस में क्या होगा, लेस देन जीरो और ग्रेटर देन जीरो, ये दोनों कवर हो जाएगा। दूसरे केस में क्या करेंगे, x is equals to zero पे भी फंक्शन का कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे। ये तो हो गई एक बात। दूसरी बात क्या कि जब हम लिखेंगे x हमारा जीरो के इक्वल नहीं है, या फिर हम बोलेंगे when c is not equals to zero, तो अगर c zero के इक्वल नहीं है तो फिर क्या होगा, c या तो निगेटिव होगा या तो पॉजिटिव होगा, या तो इस इंटरवल में आएगा या तो इस इंटरवल में आएगा। अब अगर इस इंटरवल में c आए, मान लो कि c यहां पर आ गया, तो c अगर इस पॉइंट पर आए तो इस पॉइंट से लेफ्ट और इस पॉइंट से राइट दोनों के लिए तो ये सेम फंक्शन डिफाइंड है। c मान लो यहां पे आ गया तो इस पॉइंट से लेफ्ट मतलब क्या हो गया, इस पॉइंट के लेफ्ट इंटरवल में और इस पॉइंट के राइट इंटरवल में जो हमारा नंबर होगा वो भी निगेटिव होगा। ठीक है, इसका मतलब कि अगेन सिर्फ एक ही फंक्शन डिफाइंड होगा। अगर मान लो कि मैंने c का वैल्यू ले लिया माइनस वन ले लिया, तो माइनस वन से जो लेफ्ट नंबर होगा, मतलब माइनस वन के जो इमीडिएट ने, लेफ्ट नेबरहुड में जो नंबर्स होंगे वो भी निगेटिव होंगे, और माइनस वन के जो राइट इमीडिएट नेबरहुड में नंबर्स होंगे वो भी निगेटिव होंगे। तो अगर हमें माइनस वन पे लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट करना है तो यही फंक्शन यूज होगा, माइनस वन पे राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट करना है तो यही फंक्शन यूज होगा। इसका क्या मतलब है कि जब हम पहला केस बनाएंगे ना when c is not equals to zero, तो उसमें हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट लेने की अलग से कोई जरूरत नहीं है, एक ही लिमिट पे काम चल जाएगा। क्यों? Because अगर हमने बोला कि x is not equals to zero, तो वो नंबर कहाँ जाएगा, या तो लेफ्ट में जाएगा, जीरो के लेफ्ट में होगा या तो राइट में होगा। और अगर जीरो के लेफ्ट में हो गया तो उस नंबर के इमीडिएट लेफ्ट नेबरहुड में और इमीडिएट राइट नेबरहुड में जो नंबर्स होंगे वो भी क्या होंगे, निगेटिव होंगे। तो फिर ये फंक्शन होगा, एक ही फंक्शन यूज हो रहा है। अगर मान लो कि वो नंबर आ गया जीरो के आगे, मतलब पॉजिटिव हो गया, तो उस नंबर के लेफ्ट इमीडिएट लेफ्ट नेबरहुड में और इमीडिएट राइट नेबरहुड में जो नंबर्स होंगे वो भी क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे। तो पॉजिटिव होंगे तो फिर यही सेम फंक्शन यूज होगा। ठीक है, इसका मतलब कि जो पहला केस बनाएंगे when c is not equals to zero, उसमें हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। अगर तुम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट करना ही चाहते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कर लो, थोड़ा कैलकुलेशन बढ़ जाएगा। बट जब हम सेकेंड केस बनाएंगे ना कि when c is equals to zero, तो फिर हमें करना क्या होगा कि जीरो पर लेफ्ट हैंड लिमिट और जीरो पर राइट हैंड लिमिट निकालना पड़ेगा। ये हमारी मजबूरी है। क्यों? Because zero के इमीडिएट लेफ्ट नेबरहुड पे जो नंबर्स है वो है क्या हमारा, आ, ठीक है। फिर तुम ऐसे भी कर सकते हो कि नहीं जीरो पे भी हमें जरूरत नहीं है। क्यों? Because zero के लेफ्ट में भी ये सेम फंक्शन है, जीरो के राइट में भी हमारा सेम फंक्शन है। तो तुम चाहो तो डायरेक्ट जीरो पे क्या कर सकते हो, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट तुम जीरो पे लिमिट भी निकाल सकते हो। ठीक है, जीरो पर लिमिट निकाल लिया, फिर उसका लिमिटिंग वैल्यू और जीरो पर फंक्शनल वैल्यू चेक कर लिया। अगर लिमिटिंग वैल्यू और फंक्शनल वैल्यू इक्वल आ गया, इसका क्या मतलब है कि जीरो पर फंक्शन कंटिन्यूअस है, नहीं आया तो डिसकंटिन्यूअस है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम लोग क्या करते हैं, जरा मेरी बात को ना बिल्कुल ध्यान से देखो। केस वन बनाते हैं। पहले केस में हम क्या लिखेंगे, केस वन।
केस वन में हमने बोला when c is not equals to zero and c belongs to R, ठीक है, ऑब्वियसली बात है सी हमारा रियल नंबर है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, limit x is tending toward c. मैंने अभी बताया कोई लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत नहीं है, एफ एक्स। तो ये क्या हो जाएगा, limit x is tending toward c. Function क्या लेंगे, अगर सी जीरो के इक्वल नहीं है तो ये सेम फंक्शन है, क्या होगा हमारा, sine x minus cos x. चाहो तो तुम क्या कर लो, अलग अलग लिमिट लगा दो, चाहे तुम डायरेक्ट ही पुट कर दो, यहाँ पे सी पुट कर दो तो इसका लिमिटिंग वैल्यू आ जाएगा, चाहे तो तुम ऐसे भी लिख सकते हो limit x is tending toward c, यहाँ पे लिख लिया sine x minus limit x is tending toward c, यहाँ पे क्या लिख लिया कॉस एक्स। तो यहाँ पे हमने एक्स, ये एक्स का वैल्यू क्या डाला सी, तो हमें क्या मिल गया sine c minus cos c, ठीक है। अब यही sine c minus cos c क्या हमारा एफ ऑफ सी है, ठीक है। अगर सी हमारा जीरो के इक्वल नहीं है तो ये फंक्शन यूज हो रहा है ना, इसमें सी डालोगे तो क्या मिलेगा, sine of c minus cos of c. तो हमें अभी तक क्या मिला, अभी तक हमें क्या मिला, देखो अभी तक हमें हंड्रेड थ्री हंड्रेड फोर, अभी तक हमें क्या मिला, अभी तक हमें ये मिला कि limit x is tending toward c f x is equals to f of c, ये मिल गया हमें, ठीक है। तो इससे हम क्या बोलेंगे, यहां से हम बोलेंगे function is continuous at x is equals to c. Function क्या है, सी पर कंटिन्यूअस है, बट सी हमने क्या लिया था, all real number except zero, तो यहां से क्या हो जाएगा, function is continuous for all x belongs to R minus zero. Zero को छोड़ के फंक्शन सारे पॉइंट पे कंटिन्यूअस हो गया, इसको हमने फर्स्ट इक्वेशन ले लिया, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आते हैं केस टू में। केस टू में हमने बोला when c is equals to zero, जब हमने सी का वैल्यू क्या बोल दिया, जीरो बोल दिया, ठीक है। अब तुम चाहो तो जीरो पे लेफ्ट हैंड लिमिट और जीरो पे राइट हैंड लिमिट ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, ऐसे भी काम चल जाएगा। चाहो तो तुम डायरेक्ट लिमिट भी ले सकते हो, because zero के लेफ्ट पे और जीरो के राइट पे एक ही फंक्शन है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट लेंगे तो फिर वही फंक्शन यूज होगा। क्या यूज होगा, sine x minus cos x. Right hand limit लेंगे तो फिर sine x minus cos x use होगा, तो सेम ही फंक्शन यूज होगा। तो यहाँ पे हमने लिख लिया limit x is tending toward zero f x, यहाँ पे क्या लिखा, limit x is tending toward zero. अब देखो लिमिट आना चाहिए, ये जो भी मैंने कई बार बोल चुका हूँ कि इस पूरे चैप्टर में लिमिट है, लिमिट लेने के कई डिफरेंट मेथड है, ठीक है। अब किसी बुक में क्या लिखा होता है कि किसी बुक में लेफ्ट हैंड लिमिट लेते हैं, राइट हैंड लिमिट लेते हैं, किसी बुक में डायरेक्ट लिमिट निकाल देते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट मेथड से निकालते हैं, जिसमें बच्चे मेरे अपने एक्सपीरियंस से यहीं पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। अब जैसे देखो मैं करके कुछ दिखा देता हूँ, ये मैंने क्या लिखा, sine of x minus cos x, ऐसे लिखा मैंने, ठीक है।
तो इसमें क्या होगा, sine x minus cos x लिखा। अब यहाँ पे एक तो क्या होगा कि डायरेक्ट लिमिट पुट कर दो, यहाँ पे एक्स का वैल्यू जीरो है, या फिर तुम इसको अलग अलग कर लो, यहीं पे डायरेक्ट लिमिट पुट कर दो, ऐसे भी कर सकते हो। Limit x is tending toward zero sine of x minus limit x is tending toward zero cos of x. अब लिमिट पुट कर दो, तो यहाँ पे पुट कर देंगे लिमिट, तो क्या हो जाएगा, sine of zero minus cos of zero. Sine zero क्या होता है, जीरो, कॉस जीरो क्या होता है, वन, तो ये क्या हो गया, माइनस वन। ये लिमिट आ गया। किसी बुक में ऐसे लिखे होते हैं लिमिट को, ये लिमिट आ गया, कैलकुलेट हो गया। कुछ बुक ऐसे या कुछ गाइड जो होते हैं वो ऐसे लिखते हैं, इसको लिखेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट लिखेंगे ऐसे करके, उसके बाद लिखेंगे limit h is tending toward zero f of zero minus h, फिर लिखेंगे लिमिट एच इज, उसके बाद क्या लिखेंगे, limit h is, limit h is tending toward zero f of minus h लिखेंगे। ये तो ऑलरेडी मैंने बता रखा है ना कि लिमिट लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट क्या होता है, ये तो कई बार हर एक क्वेश्चन में मैंने बता रखा है कि limit x is tending toward c f x, इसका तुम लिमिट निकालना चाहते हो तो ये क्या होता है, limit h is tending toward zero f of c plus h. ये हो गया, ऐसे भी लिख सकते हैं, ये इसका लिमिट निकालो या इसका लिमिट निकालो, एक ही बात है। अब अगर हमें सी पर लेफ्ट हैंड लिमिट निकालना है, सी माइनस एफ एक्स करना है, तो क्या होता है, limit h is tending toward zero f of c minus h कर देते हैं। ये सी पर लेफ्ट हैंड लिमिट आ गया। सी प्लस करना है, सी पर राइट हैंड लिमिट निकालना है एफ एक्स का, तो यहाँ क्या करते हैं हम लोग, limit h is tending toward zero f of c plus h कर देते हैं। ये क्या हो गया हमारा left hand limit at x is equals to c, ये क्या हो गया right hand limit at x is equals to c. ये तो ऑलरेडी कई बार बता चुका हूँ मैं, ठीक है। ऐसे निकालो, ऐसे निकालो, ऐसे निकालो। यहाँ पे एच पॉजिटिव होगा तो राइट हैंड लिमिट निकल जाएगा, एच निगेटिव होगा तो लेफ्ट हैंड लिमिट निकल जाएगा। यहीं पे एच को तुम पॉजिटिव मानो तो ये राइट हैंड लिमिट बन जाएगा, एच को निगेटिव मानो तो एच की जगह माइनस एच डाल दो तो फिर ये क्या बन जाएगा, लेफ्ट हैंड लिमिट बन जाएगा। डायरेक्ट ऐसे निकालोगे तो लिमिट बन जाएगा, मतलब डायरेक्ट लिमिट आ जाएगा सी पर। ये तो लिमिट की बात है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि ऐसे कुछ बुक में निकालते हैं, उसके बाद यहाँ क्या लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे, limit h is tending toward zero, function में जहाँ जहाँ एच है वहाँ वहाँ क्या डाल देंगे, माइनस एच। फंक्शन क्या हमारे पास sine x minus cos h, तो उसमें एच की जगह क्या डाल, एक्स की जगह minus h minus cos of minus h, ठीक है। फिर उसको लिखेंगे अलग अलग कर लेंगे, limit h is tending toward zero sine of, sine of क्या आ जाएगा हमारा, सॉरी अगेन, पेन धोखा दे रहा है ये, साइन ऑफ यहाँ पे क्या आ जाएगा minus h and minus limit h is tending toward zero, ये क्या हो जाएगा कॉस ऑफ माइनस एच, ऐसे हो गया, ठीक है। अब ये साइन यहीं पे एच का वैल्यू जीरो डाल दो तो क्या हो जाएगा sine zero, sine zero minus यहाँ पे कॉस ऑफ एच क्या होता है, कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो ये क्या है हमारा limit h is tending toward zero cos h है, है ना ये कॉस एच, तो साइन जीरो तो जीरो हो गया, माइनस यहाँ पे जीरो डालोगे तो क्या हो जाएगा cos one is equal cos zero, तो कॉस जीरो क्या होता है वन, तो ये क्या हो गया माइनस वन। ऐसे लेफ्ट हैंड लिमिट निकल गया, सेम लाइन पे ऐसे तुम कर सकते हो, जीरो प्लस एफ एक्स कर लिया। ये तो लिखने वाली बात हो गई ना कि स्टेप्स बढ़ाने वाली बात हो गई। Limit h is tending toward zero f of zero plus h कर लो, तो फिर क्या हो जाएगा limit h is tending toward zero f h हो जाएगा। फिर इसको तुमने लिखा limit h is tending toward zero, यहाँ पे फंक्शन में एक्स की जगह एच डाला तो sine h minus cos h हो गया। उसके बाद लिखा limit h is tending toward zero, यहाँ पे लिखा sine of h minus limit h is tending toward zero cos of h, cos of h. Sine of यहाँ पे जीरो डालोगे एच की जगह तो ये क्या हो जाएगा sine zero, sine zero is zero, यहाँ किसके इक्वल हो जाएगा, और ये एच की जगह जीरो डालोगे तो cos of zero, cos of zero is one, तो माइनस वन, तो माइनस वन आ गया। फिर हम ऐसे लिखे limit x is tending toward zero minus f x is equals to limit x is tending toward zero plus f x, ठीक है, is equals to minus one. This implies that limit x is tending towards zero f x is equals to minus one, which is again equals to f of zero. Function का वैल्यू जीरो पे भी माइनस वन दे रखा है। चाहो तो तुम देखो यहां से यहां तक लिखा एक ही बात है, यहां तुम चाहो तो इस दो स्टेप्स में भी, ये जो दो स्टेप्स लिखा ना, यहीं से तुम अपने आंसर को क्लोज कर सकते हो, यहां से भी, ठीक है। उसके बाद तुम लिखो कि limit x is tending toward zero f x is equals to f of zero, this implies that function is continuous at x is equals to zero. Function क्या हो गया, जीरो पे कंटिन्यूअस हो गया, इसको हमने सेकंड ले लिया। अब देखो फ्रॉम वन एंड टू, वन और टू से हमें क्या पता चलेगा, function is continuous for all real number. ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि फंक्शन क्या है, पूरे रियल नंबर जीरो को छोड़ के बाकी हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूअस है। ये क्या बोल रहा है कि फंक्शन जीरो पे भी कंटिन्यूअस है, तो फंक्शन सारे रियल नंबर पे कंटिन्यूअस हो गया। फिर फंक्शन क्या हो गया, एवरीवेयर कंटिन्यूअस हो गया। आ रही है बात समझ में? और यहाँ पे भी तुम ये स्टेप्स लिखने की जगह तुम यहाँ पे भी क्या लिख सकते थे, एफ ऑफ जीरो, सेम लॉजिक से यहाँ भी आ जाता, देख लो लिमिटिंग वैल्यू फंक्शन का जीरो पे किसके इक्वल है, फंक्शनल वैल्यू के इक्वल है। तो यहाँ से भी तुम बोल सकते थे function is continuous at x is equal to zero implies ये limiting value of function at x is equals to zero and functional value of function at x is equal to zero, both are equal, function is continuous at x is equal to zero. ऐसे भी बोल सकते थे। लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट भी निकाल सकते थे, ठीक है। मोस्ट ऑफ द गाइड में क्या होता है, ऐसे करके सॉल्व होते हैं, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। इसमें कंफ्यूजन का ये है कि तुम कंफ्यूज क्यों होते हो, क्योंकि तुम्हें लिमिट नहीं आता है। लिमिट आता है तो कहीं कोई कंटिन्यूटी चैप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो अब हम फाइनली क्या लिखेंगे, from one and two, from one and two क्या लिखेंगे फाइनली, हम लिखेंगे from one and two function is continuous for all x belongs to R, that is function is everywhere continuous. Function जो है ना एवरीवेयर कंटिन्यूअस है, क्यों? बिकॉज फंक्शन पूरे रियल नंबर पे कंटिन्यूअस है, तो फंक्शन क्या हो जाएगा, एवरीवेयर कंटिन्यूअस, ठीक है। ठीक है बच्चों, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 25। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 26 से लेके क्वेश्चन नंबर 29 तक सेम ही है। इसमें क्या बोल रहा है, 26 से 29 का क्या है कि फंक्शन बोल रहा है कि एक पॉइंट गिवन होगा, उस पर बोलेगा फंक्शन कंटिन्यूअस है तो के का वैल्यू निकालो, यही बस बोल रहा है। तो इसमें हम लोग करते हैं अभी, नेक्स्ट आते हैं अभी क्वेश्चन नंबर 26 में। ठीक है बच्चों, अब क्वेश्चन नंबर 26 में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर 26 में क्या बोल रहा है, find the values of k so that the function f is continuous at the indicated point. Function जो है ना इस indicated point x is equal to pi by two पे कंटिन्यूअस है, तो के का वैल्यू निकालो। तो कोई बात नहीं है, फंक्शन अगर पाई बाई टू पे कंटिन्यूअस है तो हम क्या करेंगे, फंक्शन का पाई बाई टू पर लिमिट और फंक्शन का पाई बाई टू पर फंक्शनल वैल्यू इक्वल कर देंगे, तो वहां से के की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। फंक्शन क्या दे रखा है, फंक्शन बोल रहा है कि k cos x upon pi minus two x के इक्वल है if x is not equals to pi by two, three के इक्वल है if x is equal to pi by two. Domain की बात करेंगे तो डोमेन ऑल रियल नंबर है, क्योंकि पाई बाई टू पे अगर पाई बाई टू नहीं है फंक्शन का वैल्यू, एक्स का वैल्यू, तो ये हो गया k cos x upon pi minus two x, और अगर एक्स का वैल्यू पाई बाई टू है तो फिर वाई का वैल्यू थ्री हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि अब लिमिट निकालना है हमें, तो यहाँ पे जैसे क्या गिवन है, गिवन क्या हमारे पास गिवन है कि function is continuous at x is equal to pi by two. Function क्या है, पाई बाई टू पर कंटिन्यूअस है, तो इसका क्या मतलब होगा, limit x is tending towards pi by two, f x किसके इक्वल होगा, f of pi by two के इक्वल होगा।
ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या है कि तुम चाहो तो इस फंक्शन का डायरेक्ट लिमिट निकाल लो, ठीक है। इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट करने की जरूरत नहीं है, क्यों? Because ये ऐसे देख लो, अगर x का वैल्यू यहाँ पे हमने पाई बाई टू ले लिया, पाई बाई टू पर एग्जैक्टली पाई बाई टू पे तो फंक्शन का वैल्यू थ्री है, बट पाई बाई टू से पहले पहले क्या है हमारा, यही k cos x upon k cos x upon pi minus two x, और पाई बाई टू से राइट में क्या हमारा k cos x upon pi minus two x. तो अगर पाई बाई टू पे लेफ्ट हैंड लिमिट लेंगे तो भी ये सेम फंक्शन है, राइट हैंड लिमिट लेंगे तो भी सेम फंक्शन है। तो पाई बाई टू पे हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हम लिमिट निकाल लेंगे, ठीक है। अब ये फंक्शन क्या बोल रहा है कि फंक्शन पाई बाई टू पे कंटिन्यूअस है, इसका मतलब इस फंक्शन का जो लेफ्ट हैंड लिमिट आएगा, इस फंक्शन का जो राइट हैंड लिमिट आएगा वो इक्वल होगा। तो तुम चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो कि इस फंक्शन के लेफ्ट हैंड लिमिट को f of pi by two के इक्वल कर दो, वहां से भी आंसर आ जाएगा, के का आ जाएगा। फिर इस फंक्शन के राइट हैंड लिमिट को भी तुम f of pi by two के इक्वल कर दो, वहां से भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। या फिर इस फंक्शन के लिमिट को तुम f of pi by two के इक्वल कर दो, because अगर फंक्शन कंटिन्यूअस है तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट सेम ही आएगा ना, ठीक है। ये मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि बहुत बच्चों को क्या होता है कि जैसे कि अब मैं डायरेक्ट लिमिट निकालता हूं, तो देखो डायरेक्ट लिमिट निकालने के लिए क्या होगा, limit x tending towards pi by two कर दिया, फंक्शन क्या है k cos x upon pi minus two x है, ये f of pi by two किसके इक्वल है, थ्री के इक्वल है। तो यहां से मैं क्या बोल सकता हूं, इस लिमिट को मैं ऐसे लिख सकता हूं, limit x tending towards pi by two, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब चलो फिर इसकी जगह ऐसे लिखने से ये वाला मैं फॉर्मूला यूज कर लेता हूँ, ये जो ऐसा फॉर्मूला होता है ना, limit x tending towards c f x, ये हमारा किसके इक्वल होता है, limit h tending towards zero f of c plus h, इससे डायरेक्ट लिमिट आता है। अगर मैं इस फॉर्मूले को यूज करता हूं तो देखो ध्यान से सुनते चलो, यहां पे मैं ऐसे लिख सकता हूं, limit h tending towards zero f of x की जगह क्या डाल दूं, अगर यहां पे एक्स सी को अप्रोच कर रहा है तो सी प्लस एच, तो यहां पे क्या डालूंगा pi by two plus h, तो के कॉस क्या हो जाएगा यहाँ पे pi by two plus h, x की जगह डालेंगे ना pi by two plus h, two into क्या हो जाएगा ये pi by two plus h is equals to three. तो फिर यहां से हमें क्या पता चलेगा, limit h is tending toward zero cos of ninety plus h क्या होता है, नाइन्टी प्लस थीटा क्या होता है, minus sine theta, because second ninety plus theta किया तो हमारा एंगल कहाँ पहुंच गया, सेकेंड क्वाड्रेंट में आ गया। सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, कॉस निगेटिव होता है, और फिर पाई बाई टू मतलब odd multiple of pi by two है तो फंक्शन चेंज हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये तो के हो गया, इसका वैल्यू क्या हो गया माइनस साइन एच।
ऐसे हमने ले लिया और इसको हमने ऐसे किया सिंप्लीफाई, तो ये टू टू कैंसिल होके आ गया माइनस पाई, और यहाँ से क्या हो गया ये minus two h is equals to three. देखो लिमिट कितने तरीके से कैलकुलेट किया जा सकता है वो मैं बता रहा हूँ। एक तो सबसे सिंपल है जो अभी मैं फर्स्ट कर रहा हूँ। देखो यहाँ से फिर हमें क्या मिल गया 106, यहाँ पे हमें देखते चलो क्या मिला, limit h is tending toward zero, h is tending toward zero minus k sine h, minus k sine h upon minus k sine h upon आ गया ये minus two h is equals to three. ठीक है, तो यहाँ से फिर हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं limit h is tending toward zero, ये minus minus cancel, k by two तो कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा। ठीक है, अभी रखो अंदर, ये क्या हो गया साइन एच अपॉन एच, ऐसे लिख लिया इज इक्वल्स टू थ्री। तो इसको हमने के बाई टू को बाहर किया तो हमें क्या मिल गया limit h is tending toward zero, उसके बाद क्या मिल गया sine h upon h is equals to three. अब ये बच्चों ये स्टैंडर्ड लिमिट है, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, limit x is tending toward zero, ये वाला जो लिमिट है ना, limit x is tending toward zero sine x upon x, ये जो हमारा है एक स्टैंडर्ड लिमिट है, ये किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा। तो इसका वैल्यू वन हो गया, तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया k by two is equals to three, this implies that k is equals to six, ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, सबसे ईजी है। अब यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है कि ऐसे भी तुम कर सकते हो, यहाँ से हमने लिमिट कैलकुलेट करना शुरू किया था, पाई बाई टू हो गया, हमारा आंसर आ गया ये। ऐसे भी तुम कर सकते हो, इसको हम लिख सकते हैं ना k cos x upon pi minus two x. ठीक है, इसको हम लिखेंगे क्या f of pi by two. मैं फिर दूसरे मेथड से करके दिखा रहा हूँ, मेथड दूसरा नहीं है, सेम ही मेथड है। लिमिट कैलकुलेट करने के मैंने, अ, इसको तरीके को चेंज कर दिया, अब मैं डिफरेंट वे से लिमिट कैलकुलेट करूंगा। इसको हमने क्या बोला, किसके इक्वल है थ्री के, तो ये क्या हो जाएगा limit x is tending towards pi by two, कोई प्रॉब्लम नहीं है। के कॉस एक्स को मैं लिख सकता हूँ sine of pi by two minus h, ऐसे लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम है नहीं है। अब मैं क्या करूं, डिनोमिनेटर से टू मैंने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया, तो ये क्या हो गया पाई बाई टू एच नहीं एक्स, साइन नाइन्टी माइनस एक्स क्या होता है कॉस एक्स होता है, तो मैंने कॉस एक्स को लिख दिया साइन नाइन्टी माइनस एक्स। अब डिनोमिनेटर से मैंने टू कॉमन ले लिया, तो क्या होगा, टू कॉमन लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये पाई टू से डिवाइड हो जाएगा, माइनस टू आ गया। ठीक है, ये किसके इक्वल है, थ्री के इक्वल है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला के बाई टू तो कांस्टेंट हो गया, इसको हमने कर दिया बाहर। तो यहाँ से हमें क्या हो गया limit x is tending towards pi by two, और ये हो गया sine pi by two sorry this is x, pi by two minus x upon pi by two minus x, ये किसके इक्वल हो गया, थ्री। अब फिर बच्चों देखो ये हमारा स्टैंडर्ड लिमिट है, आ रही है बात समझ में? ये जो लिमिट और ये लिमिट सेम है, क्यों? Because जब x पाई बाई टू को अप्रोच करेगा ना, जो इस ब्रैकेट में लिखा हुआ है ये जीरो को अप्रोच करेगा, ठीक है, यहाँ ये भी जीरो को अप्रोच करेगा। यहाँ ये लिमिट क्या बता रहा है कि अगर साइन का आर्गुमेंट जीरो को अप्रोच करे और जो साइन का आर्गुमेंट लिखा है वही सेम आर्गुमेंट डिनोमिनेटर में हो और वो भी जीरो को अप्रोच करे, तो इसका जो रेशियो है वो वन को अप्रोच करेगा। तो वन को अप्रोच करेगा तो लिमिट वन आ जाएगा। अप्रोचिंग ही वैल्यू को तो हम लिमिट बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो कि अगर x पाई बाई टू को अप्रोच करेगा तो साइन का आर्गुमेंट क्या है, pi by two minus x, ये जीरो को अप्रोच करेगा। डिनोमिनेटर में क्या लिखा है, pi by two minus x, ये भी जीरो को अप्रोच करेगा, तो ये सेम लिमिट नहीं बन गया। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन। तो डायरेक्ट हमें क्या मिल गया, k by two is equals to three. तो यहाँ से हमें आ गया के इज इक्वल टू सिक्स। ऐसे भी आंसर निकाल सकते हो, ये कोई डिफरेंट मेथड नहीं है, लिमिट को हमने डिफरेंट मेथड से सॉल्व कर लिया। ये तो लिमिट है ना, ऐसे चाहो तुम लिमिट सॉल्व कर लो, तुम चाहो तो ऐसे लिमिट सॉल्व कर लो। एक तीसरा मेथड में क्या होता है, बहुत बुक, बुक में क्या करते हैं कि इसका एक साइड लिमिट कैलकुलेट करते हैं, या तो left hand side limit calculate करेंगे या तो right hand side limit calculate करेंगे, उसको फंक्शनल वैल्यू के इक्वल दिखा देंगे। वो भी सही है, because अगर फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, फंक्शन अगर पाई बाई टू पे कंटिन्यूअस है तो फंक्शन का पाई बाई टू पर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट किसके इक्वल होगा, फंक्शन के लिमिट के इक्वल होगा at x is equal to pi by two. तो ये भी तुम कर सकते हो। बहुत सारे बुक में ऐसे लिखे होते हैं, limit x is tending towards pi by two, left hand limit को ऐसे एफ एक्स कर देगा, इसको कर देगा f of pi by two, तो यहां से भी रिजल्ट सेम आएगा, बिल्कुल सही आएगा। तो यहां से क्या हो जाएगा, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालने के लिए क्या करेंगे, एच को जीरो करेंगे, फंक्शन में क्या करेंगे, pi by two minus h डाल देंगे। ये किसके इक्वल होगा, f of pi by two के इक्वल होगा। तो यहां से हमें क्या मिलेगा, limit h is tending toward zero, function में x की जगह तुम क्या डालोगे, pi by two minus h, तो फंक्शन क्या है के, कॉस की जगह क्या डालोगे, pi by two minus h, upon क्या हमारे पास पाई माइनस टू एक्स, तो पाई माइनस टू एक्स की जगह क्या डालोगे, pi by two minus h, ये किसके इक्वल हो जाएगा, f of pi by two के इक्वल हो जाएगा। तो यहां से इसको हम लोग थोड़ा सॉल्व कर लें, तो सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, limit h is tending toward zero के कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, तो cos pi by two minus h क्या होगा, साइन एच, तो यहां हो गया साइन एच, ठीक है। अब यहां पे इसको मल्टीप्लाई करो डिनोमिनेटर को, तो ये तो पाई हो गया, इसको ब्रैकेट खोलोगे तो ये टू टू कैंसिल होके माइनस पाई आ जाएगा, और ये माइनस और ये माइनस मिलके प्लस टू एच हो जाएगा। ये किसके इक्वल हो जाएगा, f of pi by two के इक्वल हो जाएगा। यहां से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो देखो हमें क्या मिला, यहाँ से हमें 107 पेज नंबर, यहाँ से हमें क्या मिला देख लो, यहाँ पे हमें मिला limit h is tending towards 0 k sine h upon pi pi cancel two h is equals to f of pi by two. F of pi by two क्या हमारा 3 है, ठीक है ना। तो यहाँ से फिर तुम देख लो के बाई टू तो कांस्टेंट है, लिमिट से बाहर आ जाएगा, और ये क्या होगा limit h is tending toward 0 sine h upon h, again ये स्टैंडर्ड लिमिट हो गया इज इक्वल्स टू 3, तो ये क्या हो जाएगा 1, तो क्या हमें मिला k by two is equals to 3, this implies that k is equals to 6। ये हमारा आंसर आ गया। ऐसे भी निकाल सकते हो। ये हमने क्या किया, लेफ्ट हैंड लिमिट को फंक्शनल वैल्यू के इक्वल कर दिया। अगर तुम चाहो तो राइट हैंड लिमिट को x is tending towards pi by two plus f x, यहां से अगर तुमने f of pi by two किया, ऐसे किया, तो देखना तुम अगेन के का वैल्यू 6 आ जाएगा, करके देख लेना। तो बहुत सारे बुक में क्या होता है कि डायरेक्ट फंक्शन का लिमिट निकाल के उसको फंक्शनल वैल्यू के इक्वल कर देते हैं। बहुत सारे बुक में क्या करेंगे कि फंक्शन का लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल के फंक्शनल वैल्यू के इक्वल कर देंगे, या फिर राइट हैंड लिमिट निकाल के फंक्शनल वैल्यू के इक्वल कर देंगे। अगर फंक्शन पाई बाई टू पे कंटिन्यूअस है तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट तो सेम ही आना है, ठीक है। तो ऐसे करके क्वेश्चन सॉल्व हो गया हमारा, ठीक है। ये कोई मेथड नहीं था, ये मैंने तुमको ना कंफ्यूजन से बचने के लिए, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो सिर्फ कंफ्यूज होते हैं लिमिट पे, और कोई रीजन नहीं है कंफ्यूजन होने, कंफ्यूज होने का। ये सिर्फ बच्चे लिमिट पे कंफ्यूज होते हैं। कई सारे बुक में क्या होता है कि ऐसे करके लिमिट निकाल देगा, जैसे मैंने पहले में क्या किया, सीधे ये वाला फॉर्मूला यूज कर लिया, ऐसे करके लिमिट निकाल देगा। कई सारे बुक में क्या करेगा कि लेफ्ट हैंड लिमिट क्या करेगा, ऐसे कर लेगा। सेकेंड मेथड मतलब इस टाइप से, यहाँ से देखो, यहाँ से यहाँ जो मैंने सॉल्व किया, इस मेथड को यूज करके लिमिट निकाल लेगा। कई सारे बुक में क्या करेगा कि लेफ्ट हैंड लिमिट लेगा, इसको यूज करके क्या करेगा वो, अ, के का वैल्यू निकाल लेगा। सब तो एक ही बात है, घुमा घुमा के एक ही बात है, ठीक है। तो I hope ये समझ में आ गया होगा। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है। एक बार क्वेश्चन नंबर 26 को मैं बार-बार एक बात बोलता हूँ, उसको एक बार फिर से लिख देता हूँ कि अगर हमें लिमिट सी पर चाहिए किसी भी फंक्शन का, अगर हमें डायरेक्ट लिमिट चाहिए तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, h is tending toward 0 f of c plus h, function का सी पे डायरेक्ट लिमिट आ जाएगा। यहाँ पे एच क्या हो रहा है, 0 को टेंड्स कर रहा है। अगर एच जो है हमारा 0 को टेंड्स करे लेफ्ट हैंड साइड से तो ये वैल्यू क्या दे देगा, लेफ्ट हैंड लिमिट। और अगर एच 0 को टेंड्स करे राइट हैंड साइड से तो फिर ये क्या दे देगा, राइट हैंड लिमिट। बट अगर तुमने सिर्फ लिखा h is tending toward 0 तो इससे सीधे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट आ जाएगा कंबाइंड फॉर्म में, मतलब कि सीधे लिमिट निकल जाएगा। एक तो ये बता दिया फॉर्मूला।
दूसरा क्या होगा, अगर तुम्हें सी पर लेफ्ट हैंड लिमिट चाहिए, x is tending toward c minus f x, तो तुम सी पर लेफ्ट हैंड लिमिट को क्या लिख सकते हो, limit h is tending toward zero f of c minus h, ये डायरेक्ट लेफ्ट हैंड लिमिट आ जाएगा। ये क्या हमारा left hand limit at x is equals to c, c पर ये लेफ्ट हैंड लिमिट है। और यहाँ पे क्या है, अगर तुम्हें सी पर राइट हैंड लिमिट चाहिए फंक्शन का, तो यहाँ से तुम क्या लिख सकते हो, limit h is tending toward zero f of c plus h. ये क्या हमारा फंक्शन का राइट हैंड लिमिट है at x is equals to c. यहाँ पे एच जो है हमारा नेगेटिव है, sorry h is positive not negative, और यहाँ भी एच हमारा पॉजिटिव है, तभी तो पॉजिटिव है। तो सी में एक बहुत ही छोटा क्वांटिटी ऐड हुआ है, उस पर हमने फंक्शन का वैल्यू चेक किया, फंक्शन का लिमिटिंग वैल्यू चेक किया, तभी तो राइट हैंड लिमिट आएगा। और यहाँ पे सी में बहुत ही छोटा क्वांटिटी सब्ट्रैक्ट हुआ है, फिर उस पर हमने फंक्शन का लिमिटिंग वैल्यू देखा है, तभी तो लेफ्ट हैंड लिमिट आएगा। तो याद रखना, ऐसे करके डायरेक्ट लिमिट निकाल सकते हो, ऐसे करके लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल सकते हो, ऐसे करके राइट हैंड लिमिट निकाल सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चन में क्या होता है कि अगर हमें पता है ना कि फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, तो इस फॉर्म से निकालना थोड़ा टफ हो जाता है, ठीक है। लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट निकालोगे ना तो क्या होगा कि फंक्शन काफी सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ जाएगा। ये वाला जो चीज है ना, ये काफी सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ जाएगा, जिसका एग्जाम्पल यहाँ पे देखा तुम लोगों ने, यहाँ पे देखा है ना तुम लोगों ने कैसे कितने सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ गया, कॉस 90 माइनस एच हो गया, देखो यहाँ पे सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ गया फंक्शन। अगर हमने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाला तो एक्स की जगह pi by two minus h डाल दिया तो फंक्शन सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ गया, मतलब हमें लिमिट दिखने लगा, साइन एच अपॉन एच दिखने लगा। बट यहाँ पे तो नहीं दिख रहा था हमें, ये वाले चीज देखो, यहाँ पे तो हमने डायरेक्ट निकाला ना x is tending towards pi by two, इसमें हमने फॉर्म चेंज करना पड़ा हमें फंक्शन का, तो ये थोड़ा सा ऐसे टफ पड़ जाता है, ठीक है। ऐसे मैंने फॉर्म चेंज कर दिया फंक्शन का, उसके बाद लिमिट निकाला। या फिर तुम डायरेक्ट लिमिट निकालना चाहते हो तो डायरेक्ट लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट, तो ये यूज कर लो, ऐसे ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो, इस फॉर्मूले को यूज करोगे तो डायरेक्ट लिमिट आ जाएगा, ठीक है। आई होप समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया बच्चों क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 27 नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।